हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम समोसा बहुत ही स्पीड से बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट किस तरीके से बनाए जाते हैं उसकी रेसिपी बताते हैं। तो सबसे पहले तो बनाने के लिए उसके लिए मैंने मैदा लिया है। मैदे में मैंने नमक और अजवाइन डाली है और ये मैंने डाला है इसमें तेल। आप रिफाइंड का तेल इसमें डाल सकते हैं मैदे में। तो आज जो हलवाई बनाते हैं वो भी एक साथ में दस समोसे, वो भी आपके चाहे घर में कितने भी मेहमान हो, फटाफट से नहीं आपको भरने की दिक्कत नहीं, काटने की दिक्कत, फटाफट से एक साथ में दस समोसे वो भी। दोस्तों पूरा वीडियो एंड तक देखना, इसके बिल्कुल भी मत कीजिए, नहीं पूरा वीडियो समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले तो मैदा का हम आटा लगा करके रखेंगे, क्योंकि उससे जो हमारा आटा है दस मिनट के लिए सॉफ्ट हो जाएगा। और हलवाई इसी टाइप से आटा लगाते हैं, इतना ही जो मैंने चीज़ें डाली है उतना ही इसमें चीज़ डालते हैं। तो एक कप मैंने तेल लिया है, आधी चम्मच मैंने अजवाइन, आधी चम्मच नमक और ढाई सौ ग्राम मैंने मैदा ली है। तो इस तरीके से हम इसका आटा लगाएंगे। आटा हमें हल्का सा सॉफ्ट रखना है, क्योंकि सबसे पहले हम आटा लगा करके रख देंगे तो आटा हमारा सॉफ्ट हो जाएगा दस मिनट के लिए। उससे जो समोसे बनेंगे बहुत ही शानदार बनेंगे। तो आटा हमारा लग चुका है, इस तरीके का आटा हो चुका है। तो अब इसको हम 10 मिनट के लिए रख देते हैं। तो ये मैंने लिया है आलू, बॉईल किए हुए आलू हैं। तो आलू को हम इस तरीके से मैसर की हेल्प से मैश कर लेंगे। तो इसको हम मैसर की हेल्प से फटाफट से मैश मैंने कर लिया है आलूओं को। तो अब लेते हैं कढ़ाई। तो कढ़ाई मैंने देख सकते हैं, कढ़ाई मैंने गैस पे रख दी है और गैस मैंने ऑन कर दी है। तो इसमें हम तेल डालेंगे। तो तेल मैंने डाल दिया है, तेल को हम गरम करेंगे। तो तेल भी हमारा गरम हो चुका है। तो इसमें मैंने एक चम्मच जीरा डाला है। तो जीरे को अच्छे से पका लेते हैं। हींग डाल दिया है और खड़ा वाला मैंने धनिया डाला है इसके अंदर, क्योंकि समोसे के अंदर इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और लास्ट में मैंने हरी मिर्ची डाल करके इसको एक से दो मिनट के लिए हम फ्राई कर लेते हैं इस तरीके से, क्योंकि इस तरीके से आप समोसे का मसाला बनाएंगे तो आपका बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मसाला बनेगा। जो हलवाई बनाते हैं उससे भी ज़्यादा टेस्टी आपका मसाला तैयार होगा, क्योंकि सबसे मेन मसाला होता है। और ये मैंने इसमें थोड़ा सा ही आलू डाला है, क्योंकि एक साथ में हम पूरे आलू अभी नहीं डालेंगे। और हरी मिर्ची को सॉफ्ट होने के बाद में ही हमें डालना है।
तो इसको हम थोड़ी देर के लिए पका लिए और ये मैंने लिया है हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डाल दिया। लाल मिर्च पाउडर आपके स्वाद के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। और ये मैंने लिया है नमक, नमक भी मैंने डाल दिया है। और इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इस तरीके से। तो सभी चीज़ें हमारी मिक्स हो चुकी हैं। तो ये देख सकते हैं सभी चीज़ें हमारी मिक्स हो चुकी हैं। और मैंने जो बाकी के आलू बचे थे वो भी हम इसमें डाल देते हैं। और ये मैंने लिया है Kitchen किंग मसाला, गरम मसाला जिसको बोला जाता है, तो ये भी हम डाल दिए हैं। और जो बाकी के आलू थे वो भी हम इसके अंदर डाल देते हैं, क्योंकि हम पहले थोड़ा सा आलू डाल करके उसका मसाला तैयार करेंगे, क्योंकि वो मसाला फिर ज़्यादा आलू में अच्छे से पक नहीं पाता, इसलिए। तो अब हम सभी आलूओं को अच्छे से मसाले के अंदर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, क्योंकि मसाला हमारा पक चुका था। जो मैंने हर हरी जो मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर ये डाला था, हल्दी पाउडर, ताकि वो थोड़े से मसाले में अच्छे से पक सकें, क्योंकि ज़्यादा जब आलू डाल देते हैं तो मसाला अच्छे से पक नहीं पाता है। तो ये हमारा मसाला आलू का बहुत ही अच्छे से तैयार हो चुका है। नमक मिर्ची आप इसकी बाद में भी टेस्ट कर सकते हैं, बाद में भी डाल सकते हैं, क्योंकि मसाला तैयार होने के बाद में भी आप ये चीज़ डाल सकते हैं। धनिया भी मैंने डाल दिया है और मैंने थोड़ा सा नींबू का रस डाला, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा, खट्टा थोड़ा हल्का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये हमारा मसाला बिल्कुल परफेक्ट तरीके से तैयार हो चुका है। तो ये हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मसाला समोसे के लिए तैयार हो चुका है। तो इसको अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। तो मसाले को थोड़ा साइड में रख देते हैं और ये हमारा आटा भी बिल्कुल देख सकते हैं सॉफ्ट हो चुका है, पहले से कितना सॉफ्ट हो चुका है ये मसाला जो हमारा आटा है। और आटे को इस तरीके से एक बार फिर से हम मसल लेते हैं। तो आटा हमारा बिल्कुल अच्छे से 10 मिनट के लिए मैंने रख दिया था, तो अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो इसको अब 1 से 2 मिनट के लिए अच्छे से हम इस तरीके से मसल लेते हैं ताकि ये और भी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए। ये मैंने चकला लिया है, तो देख सकते हैं रोटी की साइज़ का मैंने इसको गोल करने के लिए लिया है।
रोटी जो बनाते हैं उससे थोड़ा सा मोटा मैंने ये लोई ली है, देख सकते हैं इस तरीके से। तो अब इस पर हम थोड़ा सा आटा भी नहीं लगाएंगे, क्योंकि इसको बिना आटे के ही इस तरीके से जैसे हमारा चकला है ना उसकी साय उसकी बरोबर इसी तरीके से हमें गोल बेलना है। देख सकते हैं इतना चौड़ा हमें इसको बेल लेना है, इसको काटना पीटना बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं आपको बता रही हूँ कि आपके पास में कितने भी मेहमान एक साथ में आ जाएं, आप एक साथ में छः से सात समोसे तैयार कर सकते हैं, वो भी बिना बेले, बिना इसको काटे हुए, बिना भरे हुए। बहुत ही ईजी है तरीका, आपको समोसा बनाना बहुत ही आसान लगेगा। तो मैंने ये देख सकते हैं चकले की बेलन की मैंने दो रोटियां इस तरीके से बेल लिए। तो अब इसके ऊपर हम मसाला भरेंगे इस तरीके से। तो एक साथ में हमारे छः छः समोसे बन रहे हैं। तो इस तरीके से मैंने इसके ऊपर मसाला भर दिया है। और अब हम आंगली की जैसे हम हाथ की मदद से इस पर इस तरीके से थोड़ा पानी लगा लेंगे, ताकि जब हम समोसे को सेट करें तो ये अच्छे से सेट हो जाए, अच्छे से चिपक जाए, बिल्कुल भी नहीं मसाला अंदर जाए, जो तेल है वो अंदर जाए इसके अंदर, समोसे के अंदर। और इस तरीके से हमें हाथों की मदद से इस तरीके से दबा देना है। तो दोस्तों इस तरीके से समोसा बनाना बहुत ही इजी है। तो आपका कोई भी घर का मेंबर फटाफट से जिसको भरना भी नहीं आता है वो भी समोसा बना सकता है। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही फास्ट समोसे बनेंगे। तो इस तरीके से देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसको सेट कर दिया जो ऊपर की रोटी है, और हाथ की मदद से हम इस तरीके से भी थोड़ा दबा देंगे। अब हम काट लेते हैं, क्योंकि अब बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो चुके हैं। तो मैंने इस तरीके से समोसे की जैसे काटना स्टार्ट कर दिया है, देख सकते हैं। तो है ना बिल्कुल आसान तरीका समोसा बनाना। तो अब आपका कोई भी घर का मेंबर ये समोसा बना करके तैयार कर सकता है। बहुत ही इजी है तरीका बनाना। तो ये देख सकते हैं हमारे समोसे भी कट चुके हैं और मैंने तेल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था। तो अब हम इसमें एक या दो पीस या तीन पीस जितने समोसे के आ रहे हैं उतने को हम इसमें डाल देते हैं। और गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल कम रखना है, क्योंकि हम कम गैस पे बहुत ही अच्छे से सेकेंगे पराठे को, समोसे को, ताकि ये बिल्कुल अच्छे से सिकाई हो सके समोसे की अंदर से भी। तो हम इसमें एक साथ में तीन समोसे डाल दिए हैं। तो इसको अब हम एक साइड से सिकने के बाद में ही निकालेंगे।
तो ये हमारे समोसे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो चुके हैं। तो अब इनको हम गर्मा गर्म समोसे को सर्व कर लेते हैं। तो ये हमारे समोसे बनकर के तैयार हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे से इनकी सिकाई हुई है। तो ये देख सकते हैं हमारे समोसे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मैंने चटनी के साथ में सर्व किया है। तो देख सकते हैं कितने क्रिस्पी हैं ये समोसे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर के तैयार हो चुके हैं। तो इस तरीके से आप मार्केट से भी ज़्यादा स्वादिष्ट समोसे घर में ही बना करके खा सकते हैं और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you.